नमस्कार दोस्तों, मैं Kissabaaz walla लेकर आया हूँ विश्वविख्यात लेखकों की कहानियों का गुच्छा। दोस्तों, अगर हमारी कहानी आपको पसंद आए तो इसे लाइक, Subscribe और शेयर ज़रूर करें। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं आज की कहानी। कहानी का शीर्षक है सर्कस। सर्कस तो आपने ज़रूर देखा होगा। उसमें तरह तरह के खतरनाक और दिल दहलाने वाले करतब दिखाए जाते हैं। शायद आपने वह बेमिसाल खेल भी देखा हो जिसमें लकड़ी का एक बड़ा चक्का घूमता हुआ आता है। उसी के साथ एक छरहरे बदन की बेहद खूबसूरत लड़की आती है। फिर एक कलाकार अपने हाथों में तेज चमकदार छप्पन छुरियाँ लेकर आता है, दिखाता है। फिर छुरियाँ पास रखी मेज पर रख देता है और लाउड स्पीकर पर आवाज़ आती है, साहिबानों, इस दिलकश खतरनाक खेल का नाम है छप्पन छुरी। दर्शकों में से भी आवाज़ें आ ही जाती हैं, वाह क्या नाम है, लड़की भी तो छप्पन छुरी है। तभी म्यूजिक बजने लगता है। दर्शकों में से किसी मनचले को बुलाया जाता है। उस मनचले से पुरुष कलाकार की आंखों पर पट्टी बंधवाई जाती है ताकि वह कुछ देख न सके। फिर म्यूजिक तेज होता है। लकड़ी का गोलाकार चक्का घूमने लगता है। वह छरहरी खूबसूरत लड़की उस चक्के पर गड़ी दो खूंटियों का सहारा लेकर बल खाकर चिपक जाती है। असली खेल शुरू हो जाता है। म्यूजिक और तेज हो जाता है। आंखों पर बंधी पट्टी वाला वह पुरुष कलाकार मेज पर रखी आठ दस छुरियां टटोल कर उठाता है। उन्हें माथे से लगाकर इबादत के अंदाज में चूमता है। गोलाकार चक्का घूमना शुरू करता है। चक्के पर चिपकी वह खमदार कमर वाली लड़की भी साथ साथ घूमती है। पुरुष कलाकार पहली छुरी फेंकता है। वह लड़की के जिस्म के पास चक्के में धंस जाती है। चक्का चलता रहता है और फिर म्यूजिक के बैंग के साथ एक छुरी आती है और उस खूबसूरत लड़की के बदन के खमों के मुताबिक धंसती जाती है। चक्के की रफ्तार के साथ चमचमाती छुरियों के आने और धंसने की रफ्तार भी बढ़ती जाती है। दर्शकों की सांस रुक सी जाती है। फिर छप्पन छुरियों का यह खतरनाक खेल समाप्त होता है और सर्कस का तंबू तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठता है। वह लड़की चक्के से बेदाग उतरती है। पुरुष कलाकार अपनी पट्टी खोलकर उसे आगोश में ले लेता है। फिर वे दोनों सर झुकाकर दर्शकों को धन्यवाद देते हैं और तालियों के संगीत पर वहां से दौड़ते हुए नेपथ्य में चले जाते हैं। दूसरा करतब शुरू हो जाता है, पर यहाँ कुछ दूसरा ही हुआ। वह छरहरी खूबसूरत लड़की उस पुरुष कलाकार की बीवी थी। वह दिलोजान से अपनी बीवी को प्यार करता था, पर कुछ ऐसा हुआ कि उसकी बीवी बेवफा हो गई। कलाकार ने अपने प्यार की दुहाई दी, बड़ी मिन्नतें की, लेकिन वह नहीं मानी। वो रास्ता बदल कर चलती रही। कलाकार उदास, निराश और आधा पागल हो गया, पर सर्कस का छप्पन छुरी वाला खेल बदस्तूर चलता रहा। आखिर एक रोज एक दोस्त ने कलाकार को राय दी कि बीवी की बेवफाई बर्दाश्त करने के बजाय वह एक छुरी गलत फेंक कर बेवफाई का यह खेल खत्म क्यों नहीं कर देता।
कलाकार सोचता रहा, खेल तो बदस्तूर जारी था। कई दिन उसने दोस्त की बात पर अमल करने के इरादे से छुरी गलत तरीके से फेंकने की कोशिश की, लेकिन फेंक नहीं पाया और ज़िंदगी के साथ साथ सर्कस का यह खतरनाक खेल भी चलता रहा। आखिर दोस्त ने एक दिन यह कह ही दिया कि तू बुजदिल है, गलत छुरी फेंक कर बेवफाई का बदला नहीं ले सकता। तो कलाकार ने सोचते हुए कहा, क्या करूं दोस्त, मैं अपनी उंगलियों को जुम्बिश देकर किसी भी दिन उसके कलेजे को चीर कर बदला ले सकता था, लेकिन इन उंगलियों ने जो हुनर सीखा है उसने ऐसा नहीं करने दिया। धन्यवाद।